तो टेक्नो फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको ओपन करना है डायलर को। फिर आप दोस्तों यहाँ पे ऊपर कोने में थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे सेटिंग्स पे टच करेंगे। इस तरीके से सेटिंग्स ओपन हो जाएगी, आप नीचे आएंगे, इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग का, आप देख सकते हो, आप इस पर टच करेंगे। यहाँ पे ऑलवेज रिकॉर्ड में आपको मिल जाएगा numbers not in your contacts. तो आप अगर इसको ऑन करोगे इस तरीके से तो अब आपके पास आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो नंबर सेम नहीं है, अगर उस नंबर से कॉल आएगा, यानी कि अगर न्यू नंबर से कॉल आएगा तो वो कॉल यहाँ पे ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाएगा। एंड उसके बाद में यहाँ पे आप सिलेक्टेड नंबर्स को आपसे नीचे मिलता है, अगर आप इस पर टच करोगे, यहाँ पे ऑलवेज रिकॉर्ड सिलेक्टेड नंबर्स को ऑन करोगे, ऑलवेज रिकॉर्ड। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा चूज ए कॉन्टैक्ट्स का, आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे आपके फ़ोन की कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आप जिस भी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हो उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे एंड उसकी कॉल यहाँ पे ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे आप जिस कॉन्टैक्ट नंबर को सिलेक्ट करोगे सिर्फ उसी की कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगी एंड अदर जो होगा उसका नहीं होगा। अगर आप सभी का करना चाहते हो तो आप वन बाई वन करके सभी को यहाँ पे सेलेक्ट करना। ओके, तो फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं चाहता हूँ इस नंबर की, तो मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। तो अब इस नंबर से कॉल आएगा या फिर मैं कॉल करूँगा तो ये ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाएगा। इसी तरीके से और भी आप करना चाहते हो तो आप इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, राइट। तो इसी तरीके से आप यहाँ पे इसमें कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब आप यहाँ पे कॉल करो तो यहाँ पे आपका कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगा, जैसे कि मैं आपको चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो auto call record यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ आपकी कॉल रिकॉर्ड होगा तो अनाउंसमेंट होगा, क्योंकि ये गूगल का डायलर है। इसमें अगर आप किसी की भी कॉल रिकॉर्ड करोगे, कॉल रिकॉर्डिंग जैसे ही आप यहाँ पे स्टार्ट होगा तुरंत बोलेगा this call has been recorded, ऐसा यहाँ पे अ, सामने वाले को पता चल जाएगा। ओके, और एक दूसरा तरीका कॉल रिकॉर्डिंग करने का ये भी है कि अगर आप यहाँ पे किसी को कॉल करते हो तो यहाँ पे आपको नीचे रिकॉर्ड का एक सिंबल मिलता है, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। इसी पे टच करोगे तो यहाँ पे ये एंड भी हो जाएगा। अब ये सभी आपको कॉल रिकॉर्डिंग कहाँ पे मिलेंगी, देखो यहाँ पे आपको नंबर पे क्लिक करना है, उसके नीचे आपको कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, प्ले करके आप यहाँ पे सुन सकते हो। इसके अलावा अगर आप थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे वहीं पे आप कॉल रिकॉर्डिंग में आओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे कितनी कॉल रिकॉर्ड हुई है, टू कॉल रिकॉर्ड हुई हैं। यहाँ पे डिलीट कॉल रिकॉर्डिंग्स का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो नेवर लगा है, यानी ये कभी डिलीट नहीं होगा। बट अगर आप ऑटोमेटिक डिलीट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर सकते हो, उतने दिन में ऑटो डिलीट हो जाएगा कॉल रिकॉर्डिंग। एंड यहाँ पे अगर आप डिलीट करना चाहते हो इन कॉल रिकॉर्डिंग को तो इस पर टच करके वन क्लिक में कॉल रिकॉर्डिंग को डिलीट भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आप टेक्नो फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो।